पितृपक्ष से पहले अगर आप अपने घर में कुछ अलग संकेत देखते हैं तो सतर्क हो जाइए। इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जिससे आपको ये पता चल सकेगा कि क्या आपके पितृ आपसे नाराज़ हैं। दरअसल भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि से पितृपक्ष का आगाज होता है। इसका समापन अश्विन महीने की अमावस्या के दिन होता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार इस दौरान अपने पितरों के लिए तर्पण, श्राद्ध और पिंडदान करना जरूरी माना जाता है। इससे पितृ नाराज नहीं होते और ना ही Pitra Dosh लगता है। लेकिन क्या आप ऐसे संकेतों के बारे में जानते हैं जिससे ये पता चल सके कि क्या आपके पितृ आपसे नाराज तो नहीं? अगर नहीं तो चलिए हम आपको ऐसी कुछ बातें बताते हैं। ये पूरी जानकारी हमने गया मंत्रालय वैदिक पाठशाला के Pandit Raja Acharya से ली है। उन्होंने ऐसी कुछ बातों के बारे में local18 को बताया कि जब पूर्वज नाराज होते हैं तो क्या-क्या समस्याएं आती हैं।
पितृ प्रसन्न नहीं है, इसके क्या संकेत होते हैं कि घर में अनेक बारी कलह होते रहना, आपसी परिवार के सदस्यों का मनमुटाव रहना, कोर्ट कचहरी में केस इत्यादि का बाधा होना, धन का व्यर्थ होते जाना, मानसिक रूप में परेशान रहना, पति पत्नी में विवाद आदि रहना, पुत्र पुत्री इत्यादि ये बातें न सुनना, अच्छे ढंग से अध्ययन न करना, ऐसे अनेक कारण हैं। भूत प्रेत पिशाच इत्यादि की घर में बाधा होना, ये दोष ये दिखलाते हैं कि आपके यहाँ वो Pitra Dosh है।
अगर आपके साथ भी कुछ ऐसी ही चीज़ें लगातार हो रही हैं, जैसे कि आपका काम लंबे समय से पूरा नहीं हो पा रहा, हर काम में अड़चन आ रही है या घर में कलेश बना हुआ है और शांति का माहौल ख़त्म हो गया है, तो ऐसे में आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। ये Pitra Dosh के संकेत हो सकते हैं। हालांकि Pitra Dosh से मुक्ति पाने के लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं, आइए इसके बारे में भी जान लीजिए।
अब इसका निवारण जब आप कर लेते हैं कि पितरों का अतृप्त पितरों की तृप्ति जब हो जाती है तो ये सारी बाधाएं आपके घर में नहीं रहती, घर बड़ा खुशहाल रहता है, आनंदमय रहता है। घर में धन आदि की कामना करते हैं आप, वो सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं। सभी इष्ट मित्र, सभी सभी बंधु बांधव जो है प्रसन्न रूप में रहते हैं। तो ये पितरों की कृपा से ही होता है। वो पूर्वज जिन्होंने हमारे लिए बहुत कुछ किया, हम उनके लिए अगर वर्ष में एक बार तिलोदक पिंड प्रदान कर लें, तर्पण कर लें, कुछ दानादि धर्म कर लें, गरीबों को अन्नदान करा दें, गौ सेवा कर लें, तो पितृ तुरंत प्रसन्न हो जाकर के विशेष फल देते हैं। अगर आप बहुत आनंदमय हैं तो आप ये जानिए कि वो आपके पितरों की ही कृपा है कि आज आप आनंदमय हैं। तो यही पितृ तृप्ति का एक संकेत होता है।
तो इस वीडियो में आपने जाना कि Pitra Dosh के दौरान पितरों की पूजा करना क्यों ज़रूरी है और ऐसे कौन से काम हैं जो आपको Pitra Dosh से मुक्ति दिला सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियो के लिए देखते रहें local18।